और अब बात करते हैं पटना में PFI के टेरर मॉड्यूल से जुड़ी सबसे बड़ी खबर की। पटना के फुलवारी शरीफ में गिरफ्तार आतंकी जलालुद्दीन के घर से पुलिस को कई संदिग्ध सामान मिले हैं। जलालुद्दीन के घर से PFI ने उनचास झंडे बरामद किए हैं। पुलिस ने PFI का हिंदी और उर्दू में छपा पर्चा, बुकलेट और उनचास झंडे बरामद किए। कमरे से तीस कुर्सियां लगी हुई मिली हैं जिन पर बैठकर मीटिंग की जाती थी। इसके साथ ही पुलिस ने घर से मोबाइल फोन को जब्त किया है। डॉक्यूमेंट के अंदर बहुसंख्यक हिंदुओं को घुटनों पर लाने की बात की गई है। इस डॉक्यूमेंट में लिखा है कि दो तक मुसलमानों के हाथ में सत्ता लानी होगी। जलालुद्दीन के घर से और क्या-क्या मिला है बता रहे हैं संवाददाता नीतीश चंद्र।
पुलिस ने जलालुद्दीन के घर पर जब छापेमारी की तो वहाँ से कई चीज़ें बरामद हुई। ये वो चीज़ें हैं, आप देखिए ये झंडा जो है वो PFI का झंडा है और इस तरह के कई झंडे यहाँ से मिले। यहाँ देखिए ये इस तरह के कई झंडे हैं जो वहाँ पर थे। PFI और एसडीपीआई इन दोनों का वहाँ पर चूँकि दफ्तर था और इस वजह से यहाँ पर उससे संबंधित कई पर्चे, झंडे ये सब वहाँ से बरामद हुए। और वहाँ एक गद्दे के नीचे से जो इंडिया विज़न 2047 था वो मिला। और इसके अलावा तमाम ये जो आप दस्तावेज़ देख रहे हैं ये सारी चीज़ें जलालुद्दीन के घर से ही मिली, जिसे किराए के तौर पर PFI और एसडीपीआई के किराए के तौर पर लिया गया था। और अब देखिए ये जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें कि ये इकरारनामा है आ, मकान का और इसके अलावा जो तमाम दूसरी चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें यहाँ से बरामद हुई हैं। और इसके बारे में उन लोगों से जब पूछा गया तो उन लोगों ने बताया कि आ, किस तरह से ये जो संगठन उनका चल रहा था, संगठन से लोगों को जोड़ने के लिए जो तमाम कोशिशें हो रही थी, जो पर्चे बांटे जाते थे, वो सारी चीज़ें वहाँ मौके से मिली। और पुलिस अब यहाँ भी देखिए बहुत सारे जो डॉक्यूमेंट्स दिखाई दे रहे हैं, रजिस्टर हैं। अब पुलिस इन सारे जो पर्चे हैं, झंडे हैं, बैनर हैं और जो तमाम दस्तावेज हैं उनको खंगाल रही है और ये पता करने की कोशिश कर रही है कि आखिर इससे जुड़े हुए और कौन लोग थे और कौन से लोग थे जो इस पूरे नेटवर्क में शामिल थे। और अब इसके ज़रिए अब पुलिस तमाम उन लोगों तक पहुंचने की कोशिश कर रही है जो इससे जुड़े हुए हैं। और लगातार पुलिस की छापेमारी अभी चल भी रही है। एएसपी फुलवारी शरीफ का ये दफ्तर है और यहाँ भी आप देखिए तमाम वो झंडे, ये खास तरह का इनका झंडा और इसको लेकर जो उन्होंने अपने विज़न डॉक्यूमेंट में जो बातें कही हैं उससे जोड़कर अब पुलिस तमाम चीज़ों को देख रही है कि कैसे इंडिया को एक इस्लामिक कंट्री में तब्दील करना है, दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को एक इस्लामिक देश में बना देना है और इसके लिए कई जो दूसरे मुस्लिम कंट्री हैं उनसे मदद कैसे लेनी है, इन सारी बातों का जिक्र जो है वो किया गया है। तो अब फ़िलहाल पुलिस जो चीज़ें वहाँ से बरामद की हैं और जो जानकारियाँ मिली हैं पूछताछ के दौरान, उन दोनों के आधार पर इस पूरे नेटवर्क को खंगालने में जुट गई है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।